केले के बेड़ी है रहे हैं डड़ूड गाउं कना जा रहा है आगे मैं दिखाने जा रहा हूं आपको तो अभी है शाम का टाइम और यह टेरीगडवाल चमब ब्लॉक में आता है यहां हम सरवी के लिए आ रहे हैं जल जिगन में सन किलता है तो नमस्कार दोसों एक फिर से स् आपका एक्स्प्लोरर हैं ब्लॉग के चोटे से यूट्यूब चैनल में और मैं मनुश नगवाल आपको इस गाउं का नजारा दिखा रहा हूं अभी हमने यहां पे एक मीटिंग की सर्वे की तो मुझे यह गाउं की लोकेशन इतनी बहस लगी यह जो सामने हाइवे देख अग्रिकल्चर के लिए बढ़ावा बहुत देख रहा लोगों ने और यहां पर सबसे अच्छा मुझे यह लगा कि सारे खेत आबाद हैं मिन्स सब में खेती कर रहे हैं देखो पीछे देखो पूरा बिल्कुल ऐसा व्यू है और बहुत मजा आ रहा है सच में और लोग आने वाले टाइम में तो आप अपने खेतों को किस हिसाब से सेव कर सकते तो निचे जहां तक आपको खेत दिख रहे हैं आप यह मैं पूरा दिखाता हूं आपको तो गाउं के रस्तों पर हूं और बहुत सुकून मिल रहा है सच में यह सर्वे मुझे बहुत अच्छी वाला जो प्रोजेक्ट है वह बहुत बढ़िया है देखे अब मैं आपको यहां का नजारा दिखाता हूं ज्यादा टाइम तो नहीं है क्यों साम हो चुकी है तो यहां वाला सर्वे देखे यह देखे बिलकुल बहुत ही गजब करना जारा है और यह रस्ता गाहों का पूर पूरा जाता हो उपर यह पूरा ग्राम सभा है डडूर का जो टीरी डिस्टिक में पड़ता है और यह देखे यहां लोग खेती देखे बिलकुल उपर से लेखे लाफ स्टॉप तक यह उपर जंगल वाला है यहां कुछ बोर खाया भी जो प्रापर होगा नहीं और यहां क है लाफुप खेती करना जारा हमने यहां से इस रस्ते होते होते हुए यहां से होते वे उस गाँ होते वे टॉप रोड कर जाना है तो अबशनberty जारा बिलकुल मंत्र मुब्र न कर देगा आब वो सच में इसलिए कितना सूकून है पहाड़ में तो उत्रfeitन के हर एक जिल्ल के दार स्रिजाच्मक समीति के अनुसार NGO के अकॉर्डिंग हम यहां सर्वे के लिए आ रखे हैं कि ताके हर घर जल नल्स पहुंचे और जल जीवन मेंसन के तहट हमें यह मौका मिला है कि हम लोगों को अवेर करें और जो हमने किया भी और एग्रिकल्चर का हमने नौलेज भी पहाड नषक लिए तो देखें कितना अच्छा व्यू है सामने डोंर घ्रिवा के लिए नहीं यह वाला रूट है कोटी क्लों निटीरीडैम के लिए वाला रस आयए और चंबा इसके बीच में दौनव एरिया के बीच में पहाड़ में तो देखें कितना बढ़िया है और जहां पे हम आज ठैरे हैं यह वाला घर है प्रधान जी का तो आज काफी अच्छा लगारा है बिल्कुल खेतों के बीचों बीच रस्ता है और बहुत ही बढ़िया है लोगों से मिलके बहुत अच्छा लगा, गाउं के रस्ते में देखिए, सारे जहनवर बे आजाद है, तो चलिए दोस्तों ऐसी लोकेशन के बारे में आपको जानकारी देते रहेंगे, तब तक के लिए नमस्कार टाटवाई